नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल प्रभु, कैसे हैं आप लोग? क्या से क्या हो गया देखते देखते। ये pro Kabaddi की माया ही कुछ ऐसी है, हम सोचते कुछ हैं, हो कई बार कुछ और जाता है। कई बार वो भी होता है जो हम सोचते हैं। मतलब समझ नहीं आया तो पूरा वीडियो देखिए, जल्दी समझाता हूं। एक ही मैच है आज, Puneri Paltan के सामने है Telugu Titans। एक तरफ वो टीम है जिसमें सुपर डुपर स्टार के नाम पे शायद कोई बड़ा खिलाड़ी नहीं है, बेहतरीन खिलाड़ी हैं, स्टार खिलाड़ी हैं, लेकिन legend वाली कैटेगरी में कोई नहीं है। सामने वो टीम है Telugu Titans, पहली टीम Puneri Paltan थी, सामने वो Telugu Titans जिसमें वाकई में एक legend शामिल है, जो दो बार ऑक्शन में सवा दो करोड़ प्लस राशि लेकर गया है। पर इनकी टीम की हालत और इनकी टीम की हालत दोनों बिल्कुल जुदा जुदा हैं। क्या से क्या हो गया देखते देखते। ये pro Kabaddi की माया है और इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है, ना केवल कबड्डी में बल्कि अपने निजी जीवन में भी। पर इस मैच की बात करने से पहले प्रभु ये पॉइंट्स टेबल देख लीजिए। कल के मुकाबलों के बाद जो टीम्स की स्थिति है वो आपके सामने आ जाएगी। पॉइंट्स टेबल देख लीजिए प्रभु। जयपुर पिंक पैंथर्स और Puneri Paltan को कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए प्लेऑफ जाने के लिए। दबंग दिल्ली को भी पहुंचना चाहिए, आपके पास काफी मैचेस हैं। पटना और हरियाणा 50-50 पे आ चुके हैं कल की जीत के बाद, जबकि गुजरात जायंट्स हारने के बावजूद उनचास पॉइंट्स उनके हैं। पर लेकिन असली खेला शुरू होता है इसके नीचे से, जब बेंगलुरु बुल्स, तमिल तलाईवाज और यू मुंबा 40-40 पर हैं और बंगाल वॉरियर्स अभी भी उनतालीस पर हैं। तो ये उनतालीस चालीस वाली टीम्स ये कल्पना करेंगी कि वो अपने सारे मैचेस जीतें और उनचास पचास वाली टीम्स एक या दो मैचेस हार जाएं तो पॉइंट्स टेबल में अभी भी उलटफेर हो सकता है। तो जो असली कहानी है ना प्रभु, वो पॉइंट्स टेबल में नंबर चार, पांच और छह के लिए हो रही है। असली लड़ाई इन तीन स्थानों के लिए होगी। तो चलिए Puneri Paltan और Telugu Titans के मैच की बात करता हूं। सबसे पहली बात, मैच की कहानियां क्या है। कहानी नंबर एक, पिछला मैच जो इन दो टीम्स में हुआ था वो मैच नहीं, वो मिस मैच था। चौवन अट्ठारह से, फिफ्टी फोर एटीन से Puneri Paltan जीती थी। कहानी नंबर दो, बहुत बड़े super duper star raider Pawan Sehrawat और प्रिंस ऑफ सुल्तान आपला भाऊ शादलू भाऊ के बीच की यह टक्कर है। एक तरफ pro Kabaddi के इस दस सीजन्स के इतिहास का सबसे महंगा रेडर है, दूसरी तरफ pro Kabaddi में अब तक का सबसे महंगा डिफेंडर है।
एक भारत के कैप्टन हैं पिछले दो संस्करणों में, पिछले दो चैंपियनशिप्स में। दूसरा ईरान का भावी आप कैप्टन मान लीजिए, pro Kabaddi में किसी भी टीम का भावी कैप्टन मान लीजिए। तो दो सुपर डुपर स्टार्स का ये आपस में मुकाबला है। हालाँकि पवन का सुपर स्टारडम हम सीजन छह से देख रहे हैं, शादलू का ये सिर्फ दूसरा सीजन है जहाँ वो स्टार की उपाधि ले सकते हैं। लेकिन ओवरऑल अगर मैं बात करूँ टीमों की, जो मैंने शुरू में बात कही थी कि क्या से क्या हो गया देखते देखते, Puneri Paltan के संदर्भ में इस बात का मतलब यह है कि पिछले सीजन में यह टीम द्वितीय स्थान पर रही थी, फाइनल पहुँची थी, और हमने कई बार देखा है कि जीतने वाली टीम्स या फाइनल जाने वाली टीम्स अगले सीजन में उतना अच्छा खेल नहीं पाती। टीम की संरचना अगर आप देखेंगे, असलम मोहित, पंकज आदित्य, आकाश, शादलू, गौरव खत्री, बादल तकदीर सिंह, संकेत सावंत, अभिनेश नटराजन, इनमें मुझे अभी भी पवन के कद का, मंजीत छिल्लर या फजल अत्राचली के कद का, अनूप कुमार या फिर मनिंदर सिंह, प्रदीप नरवाल के कद का खिलाड़ी नहीं दिखाई देता। ये सारे सुपरस्टार्स इन मेकिंग हैं। शादलू सुपरस्टार इन मेकिंग है, Aslam Mohit Pankaj superstars in making हैं। इनको सिर्फ दो दो सीजन हुए हैं परफॉर्म करते। पवन जैसा, प्रदीप जैसा, मंजीत फजल जैसा परफॉर्मेंस चार पांच सीजन के बाद आता है, जब आप पांच सीजन अच्छे से खेलें। तो इन सब शानदार खिलाड़ियों के साथ Puneri Paltan एक बार फाइनल पहुँची और दूसरी बार अद्भुत खेल रही है। दो सीजन पहले सीजन आठ तक शायद किसी ने सोचा नहीं होगा कि Puneri Paltan ऐसा परफॉर्म कर देगी। क्या से क्या हो गया देखते देखते, in a positive way. Well done Puneri Paltan. Telugu Titans दो करोड़ साठ लाख पचास हजार में पवन को लिया, बहुत उम्मीदें बंध गई। परवेश भैंसवाल जैसे आपके पास एक बेहतरीन डिफेंडर हैं, लेकिन जब बाकी टीम मिली तो फिर आपके पास पैसे कम थे। हमें यही लगा कि चलो पवन है, सब ठीक हो जाएगा। पवन ने अपना काम भरपूर किया, उनकी अपनी परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं, लेकिन एक अकेला खिलाड़ी क्या कर सकता है। सबसे महँगा खिलाड़ी, इंडियन कैप्टन, दो गोल्ड मेडल, पर टीम की परफॉर्मेंस क्या से क्या हो गई देखते देखते। ये कबड्डी है और ये जीवन भी है। कई बार हम बहुत कुछ सोच के आते हैं, बहुत तैयारी करके आते हैं, नतीजा हमारे पक्ष में आता नहीं। कई बार हमारी तैयारियों को फल लगते हैं। तो ये pro Kabaddi हमें जीवन का फलसफा सुनाती है। मैं आपको फलसफे सुना के बोर नहीं करूँगा, सीधी सीधी दूसरी बात पे आता हूँ। टीम्स की हालत क्या है और जीत के सूत्र क्या हैं। Puneri Paltan पिछले दो मैच टाई खेले हैं आपने, एक जेपीपी से और एक पीपी से। पटना पायरेट से आपने बत्तीस बत्तीस का टाई खेला, तो पिछले पाँच में से आपने दो ही मैच जीते हैं और इस पूरे सीजन में कोई भी पाँच मैच का फेज ऐसा नहीं था जब आपने दो ही जीते हों। ठीक है, दो टाई भी रहे हैं, हारा आपने एक ही है, पर जीत की लय आपको हासिल करनी है। ओवरऑल आपने पंद्रह मैच खेले हैं, ग्यारह जीते हैं, दो हारे हैं, दो टाई रहे हैं। पॉइंट हैं आपके तिरसठ, सिक्सटी थ्री।
पिछले सीजन में तिरसठ में क्वालिफिकेशन मिल गई थी, पर एक मैच आज और जीत लीजिए, 68 के साथ आप डेफिनेटली प्लेऑफ खेलने वाले हैं। मैक्सिमम पॉइंट आपके हो जाएंगे अट्ठानवे, तो सात में से आपने एक ही मैच जीतना है, प्लेऑफ कंफर्म है। पर टीम की कोशिश होगी सातों के सातों जीतने की, ताकि आप टॉप टू में रहें। टॉप टू की टीम्स को फाइनल जाने का रास्ता आसानी से मिलता है। और जो मैच आपके बचे हुए हैं, Telugu Titans से आज खेल रहे हैं, पहले जीते थे, दिल्ली से खेल रहे हैं, पहले जीते थे, बेंगलुरु बुल से खेल रहे हैं, पहले जीते थे। ये मेरा जीतने वाला साइन नीचे नहीं जाएगा, एक बार जाएगा सिर्फ। तमिल तलाईवा से खेल रहे हैं, पहले जीते थे, बंगाल बंगाल वॉरियर से खेल रहे हैं, पहले जीते थे, हरियाणा से सेकंड लास्ट मैच खेल रहे हैं, उनसे आप सेकंड मैच हारे थे, और उसके बाद आप खेलेंगे प्रदीप की यूपी योद्धा से, पहले जीत चुके हैं। तो इस मैच में आपको करना क्या है, जीत के सूत्र क्या हैं? मुझे लगता है कि यह होना चाहिए आपके लिए तैयारियों का मैच, अपनी बेंच स्ट्रेंथ को आजमाने का match. Number one, experimental raiding team उतारिए, और इस टीम के पास बेंच पे इतनी मजबूती है कि आपके बेंच के रेडर भी आपके मेन रेडर्स जैसा जैसा काम कर सकते हैं। तो मेरी माने तो आदित्य शिंदे को, आकाश शिंदे को और पंकज मोहिते, इन तीनों के साथ शुरुआत कीजिए। और ये तीनों ऐसे रेडर हैं जो किसी भी टीम के फर्स्ट सेवन में आएंगे। तो ये एक्सपेरिमेंट होकर भी एक्सपेरिमेंट नहीं है। अगर ये तिकड़ी चल चल निकलती है, असलम मोहित पंकज वाला काम कर देती है, तो सेकंड हाफ में, ये दूसरा सूत्र है, सेकंड हाफ में डिफेंस भी बदल दीजिए, पूरे के पूरे बदल डालूंगा। शादलू को आराम दीजिए, उनकी जगह उनके कंट्री कजन वाहिद को लेके आइए, गौरव खत्री को आराम दीजिए, उनकी जगह बादल तकदीर सिंह को लाइए, संकेत अभिनेश नटराजन की जोड़ी को आराम दीजिए, उनकी जगह अहमद को ले आइए, अहमद मुस्तफ़ा इनामदार असलम के भाई जो हैं, और साथ में दादासो को ले आइए। ब्रिलियंट आपके लिए टाइम है एक्सपेरिमेंट करने का, क्योंकि पुनेरी क्योंकि Telugu Titans किसी भी विभाग में कुछ बहुत बड़ी चुनौती नहीं दे पा रही। आप कर सकते हैं एक्सपेरिमेंट। और सूत्र नंबर तीन, अपने डिफेंस में आपको सिर्फ और सिर्फ पवन का ध्यान रखना है, उनके अतिरिक्त कोई भी रेडर लगातार नहीं चल रहा। पवन का ध्यान कैसे रखिएगा? उनके नीज पे डाइव लगा के, उनके थाइज पे डाइव लगा के, या डबल थाई होल्ड करके। एंकल के लिए मत जाइए, डैश के लिए, चेन के लिए मत जाइए, डाइव पे जाइए, थाइज पे जाइए, तो उनका शिकार आप शायद कर पाएं। एक्स फैक्टर मेरे लिए कौन है? शादलू है, मोहम्मद रेजा शादलू चियाने। मोहम्मद रेजा फैमिली नेम, शादलू उनका अपना नाम, चियाने गांव का नाम। तो जहां भी कहीं गलत पड़े उन्हें सुधार दें। शादलू उनका नाम है, चियाने उनका नाम नहीं है। मोहम्मद रेजा उनका परिवार का नाम है, उनका नाम शादलू है। तो शादलू रहने वाले हैं एक्स फैक्टर मेरे लिए इस मैच में। सामने वाली टीम पे आइए, Telugu Titans. पिछले पांच में से आपने एक मैच जीता है, चार हारे हैं। पिछले मैच में तमिल तलाईवाज ने बहुत बुरी तरह से हराया था, चौवन उनतीस से तमिल तलाईवाज आपके ऊपर जीते थे।
ओवरऑल 16 मैच खेले हैं, दो जीते हैं और 14 मैच हारे हैं। अब गणित पे जाने वाले लोग जो मर्जी कहते रहें, गणितीय समी समीकरण ये कहते हैं, वो कहते हैं, मैं गणित से ज़्यादा प्रैक्टिकलिटी में विश्वास रखता हूँ। टीम के पास पॉइंट है सोलह, अगर आप बचे हुए छः मैचेस जीतते हैं तो आपके पास मैक्सिमम पॉइंट हो जाएंगे छियालीस, और छियालीस में आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। आप पचास में भी नहीं कर पाएंगे, पचपन में भी नहीं कर पाएंगे, साठ में करना भी मुश्किल है। तो गणित के लोग जो मर्जी कहते रहें, Titans के लिए आगे जाना आसान नहीं है, तकरीबन असंभव है, difficult, very difficult, impossible. UP Yoddhas के लिए भी वही स्थिति है। आपने खेलना किन किन टीमों से है? Puneri Paltan से आज खेल रहे हैं, हारे थे, दिल्ली से, बंगाल वॉरियर से, पटना पायरेट से, जयपुर पिंक पैंथर से और यू मुंबा से, सबसे आप हारे थे। आज क्या कर सकते हैं? आज जीत के सूत्र क्या हैं? सूत्रों से पहले एक दिक्कत है, टीम की स्टार्टिंग सेवन क्या होने वाली है, क्योंकि हर मैच में स्टार्टिंग सेवन में एक दो तब्दीलियां होती हैं और उसका कारण मैं समझ सकता हूं। जब कोई डिफेंडर ना चले तो नॉन परफॉर्मिंग प्लेयर को टीम में रखना बड़ा मुश्किल है। एक रेडर एक मैच में अच्छा करता है, बाद में परफॉर्मेंस नीचे आ जाती है, तो कोच के लिए, मैनेजमेंट के लिए ऐसा परफॉर्म करती हुई टीम को चलाना आसान होता नहीं है। पर इस मुसीबत का हल ढूंढना पड़ेगा। जिन आपके प्लेयर्स ने किसी भी पैच में अच्छा परफॉर्म किया है उनको लीजिए, जो सबसे फिट हैं, जो सबसे कमिटेड हैं, जो प्रैक्टिस में पूरी जान झोंकते हैं, उनको लीजिए। क्योंकि मैचेस उन 40 मिनट्स में नहीं जीते जाते प्रभु, मैचेस प्रैक्टिस एरिना में जीते जाते हैं। वहां जो खिलाड़ी जान लगाता है वो कमिटमेंट वाला खिलाड़ी होता है, उन्हें लीजिए। तो मेरी मानिए तो पवन के साथ रॉबिन और साथ में प्रफुल्ल जवारे को रखिए। रॉबिन लंबे रेडर हैं, एक वैरायटी लाते हैं, प्रफुल्ल लेफ्ट के रेडर हैं, दूसरी वैरायटी लेके आते हैं। दूसरा सूत्र, गेम आपको रखना पड़ेगा स्लो, स्लो भी नहीं स्लोअर, क्योंकि Puneri Paltan खेलती है 5G, 6G, 7G internet की स्पीड से, जो अभी आया भी नहीं है वो स्पीड है Puneri Paltan की। रेड में भी, डिफेंस में भी चढ़ के खेलते हैं, विरोधी टीम का हौसला तोड़ते हैं। लंबी रेड्स कीजिए, डुओ डाई पे खेलिए, जाइए, जैसे जसवीर सिंह करते थे ना, किस किस को याद है, हाथ खड़ा करो। जसवीर सिंह जयपुर पिंक पैंथर्स वाले जाते थे, बॉक लाइन क्रॉस की, घड़ी की ओर देखते रहे, सामने वाले डिफेंडर्स की ओर देख के उन्हें चढ़ाते रहे और कबड्डी कबड्डी बोलते रहे। ये कर कोई भी सकता है, तीस सेकंड कोई भी खड़ा हो सकता है, लेकिन वो जो आंखों में आंखें डाल के चिढ़ाना होता है ना कि भाई मैं नहीं हिलूंगा यहां से, मैं धीमा गेम खेलूंगा, उससे आप दूसरी टीम का मोरल डाउन करते हैं। तो मुझे जसवीर सिंह बड़े अच्छे लगते थे। वो काम आपको करना होगा। Puneri Paltan को बताना होगा कि आप भागिए, दौड़िए, हम नहीं भागेंगे, हम तो यहीं खड़े हैं। स्लो गेम कीजिए, थर्ड रेड पे खेलिए, अगर मामला चल निकले तो सेकंड रेड पे आइए। सूत्र नंबर तीन, पवन भाई के लिए, कैप्टन के लिए आपने डिफेंस में नहीं जाना है प्रभु। अच्छा डिफेंस करते हैं, कभी कभी राइट इन, कभी कभी राइट कवर से बड़ी अच्छी डाइव लगाते हैं, पर टीम को अभी आपकी ज़रूरत सिर्फ रेडिंग में है, क्योंकि आपके अलावा और कोई पॉइंट लाता ही नहीं है। तो आपका अपना मैट पे बने रहना बहुत कीमती है। सूत्र नंबर चार, अगर इन सारी स्कीम्स के बावजूद Puneri Paltan के रेडर्स आपके काबू में ना आए तो फिर पांच के डिफेंस पे खेलिए। वहां ठीक है मोहित हैं जो पांच के डिफेंस को तोड़ना जानते हैं, लेकिन पांच के डिफेंस में खेलना एक डिफेंसिव प्ले होता है कि हम पॉइंट लूज नहीं करना चाहते। जब आप दिक्कत में हो तो डिफेंस करना जरूरी होता है, जो हैदराबाद में थोड़ा कम किया गया था। किसी छोड़ दीजिए अब उन पुरानी यादों को, हम कबड्डी के मैट पर ध्यान केंद्रित करते हैं। एक्स फैक्टर मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ पवन है। ये पवन और शादलू का मैच है। एक सबसे महंगे रेडर, एक सबसे महंगे डिफेंडर, एक की टीम बहुत अच्छा कर रही है, एक की टीम अच्छा नहीं कर रही, खिलाड़ी दोनों अच्छा कर रहे हैं, अपने फैंस का दिल जीत रहे हैं। पवन बनाम शादलू देखने में बहुत मजा आएगा। और आप प्रभु लोग बताइए कितना आनंद आपको आ रहा है मेरे वीडियोस को देखने में, नहीं आ रहा तो भी बता दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे आपकी प्रिडिक्शंस का मुझे इंतजार रहेगा कि पवन ज़्यादा बेहतर स्कोर करेंगे या असलम मोहित वगैरह ज़्यादा बेहतर स्कोर करेंगे, पवन ज़्यादा बार शादलू को आउट करेंगे या शादलू ज़्यादा बार पवन को आउट करेंगे, और फाइनली पवन की टीम जीतेगी या शादलू की टीम जीतेगी। और बाय द वे, अगर Puneri Paltan आज जीती तो अड़सठ पॉइंट के साथ वो क्वालिफाई कर जाएगी, अनऑफिशियली ही सही, पर मेरी किताब में मैं उन्हें क्वालिफाइड मान लूंगा। तो आपकी प्रतिक्रियाओं का और कमेंट्स का मुझे रहेगा इंतजार। और बाय द वे, मेरा इंस्टा चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है, इंस्टा प्रोफाइल फॉलो कर लीजिए, ये उसका स्क्रीनशॉट आपके सामने है। वहां मैं छोटी-छोटी खुराफातें कबड्डी की भी और थोड़ी बहुत क्रिकेट की भी डालता हूं। और टेलीग्राम चैनल में कभी-कभी जब मेरी छोटी बुद्धि में आता है तो मैं कुछ फैंटेसी टिप्स दिया करता हूं बिना आपसे पैसे मांगे। तो जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।